मुरी ओपी क्षेत्र के हिंडाल्को कंपनी में HT पाइप फटने से 11 मजदूरों की आंख खराब हो गई है। कंपनी की ओर से अच्छा इलाज नहीं किया जा रहा है, इस वजह से लोग अपने अपने मरीजों को लेकर ranchi से बाहर जाने को मजबूर हो गए हैं। तो आपको बता दें कि गैस रिसाव हुआ था हिंडाल्को कंपनी में, HT पाइप फट गया था और इसमें 12 मजदूर प्रभावित हुए थे और अब उनमें से 11 मजदूरों के आंखों की रोशनी खराब होने को है और उसको लेकर के परिजन जो हैं वो आरोप लगा रहे हैं कि कंपनी ने बेहतरीन इलाज नहीं कराया है, इसलिए लोग अपने अपने परिजनों को लेकर प्राइवेट नर्सिंग होम की तरफ रुख कर रहे हैं। तो HT पाइप फटने से 11 मजदूर की आंख खराब हो चुकी है। आपको बता दें कि गैस रिसाव हुआ था हिंडाल्को कंपनी में और उसमें 11 मजदूर प्रभावित हुए थे जिनकी आंखें खराब हो गई हैं और परिजनों ने ये आरोप लगाया है कि कंपनी उनका इलाज बेहतर तरीके से नहीं करा रही और इसको लेकर के परिजन जो है वो मरीजों को लेकर के बाहर इलाज के लिए, बेहतर इलाज के लिए रुख कर रहे हैं। और सहयोगी दिनेश हमारे साथ जुड़ गए हैं। दिनेश, कंपनी में रिसाव हुआ, एक तो वहां लापरवाही और दूसरी बात यह कि 11 मजदूरों की आंखें खराब हो गई हैं। आप समझ सकते हैं कि आंखें खराब हो जाएं तो इंसान कैसे जिएगा, और ये आरोप लगा रहे हैं परिजन कि कंपनी जो है वो बेहतरीन इलाज नहीं करा रही है।
जी मैं बताऊं आपको कि ये कल ही हम लोगों ने इस खबर को चलाया था, दिखाया था लोगों को, दर्शकों को कि आप मुरी में इंडाल कंपनी में इस तरह का हादसा हुआ था, जो जिसका पाइप पहले से भी लीकेज था, जिसको मजदूरों ने प्रबंधक को इसकी सूचना भी दी थी। ये पाइप आपका 2007-8 में बनाया गया था इस कंपनी का। इस पाइप को, जिस पाइप लीकेज था उसको प्रबंधक को सूचना दिया गया, जब प्रबंधक इस पर ध्यान नहीं दी। आज जब बहुत बड़ी घटना घट गई, जो 11 आदमी इसमें घायल हो गए, इसमें 3 आदमी की आंखें चल गई है। एकदम इलाज के लिए उन लोगों को ranchi ले जाएगा, लेकिन इलाज कंपनी ग्रामीण जो लोगों है उनका कहना है कि इलाज बढ़िया ढंग से नहीं हो रहा, इस चलते अब लोग अपने अपने पेशेंट को लेके बाहर जाने के लिए मजबूर हो गए हैं।
जी बहुत शुक्रिया दिनेश तमाम जानकारी के लिए। तो एक तो लापरवाही और उसके बाद जब आंखें गंवा दी है 11 मजदूरों ने, तो कंपनी इलाज बेहतरीन नहीं करा पा रही है, उनका ध्यान नहीं दे पा रही है और उसको लेकर परिजन जो है वो अपने मरीजों को लेकर प्राइवेट नर्सिंग होम की तरफ रुख कर चुके हैं। तो ये बड़ी लापरवाही हिंडाल्को कंपनी की तरफ से।